आज बनाएंगे सूजी की सॉफ्ट स्पॉन्जी जालीदार इडली जो कि मुंह में जाते ही घुल जाएगी। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो सूजी की इडली बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली है 500 ग्राम के जितनी सूजी। देखिए मैं यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ और लगभग 250 ग्राम के जितनी हमने खट्टी दही ली है। ध्यान रखें इसके लिए खट्टे दही का ही इस्तेमाल करना है या फिर आप चाहें तो छाछ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उतनी ही क्वांटिटी में हम इसमें पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही डालने से क्या होगा कि जो इडली होती है वो हल्की सी खट्टी होती है, तभी उसका अच्छा टेस्ट आता है। तो इसलिए खट्टी दही का इस्तेमाल करें या फिर खट्टी छाछ का इस्तेमाल करें। अब ज़रूरत के हिसाब से इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और एक गाढ़ा सा बैटर हमें तैयार करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो बस इसे अच्छे से मिला लीजिए। हम फिर स्वाद के अनुसार डाल देंगे नमक, यानी कि नमक बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं करना होता है, थोड़ा सा नमक डालना होता है। अच्छे से हमने मिला दिया है। अब हम इसे ढक करके लगभग आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। आधा घंटा हो गए हैं, सूजी जो है वो अच्छे से फूल चुकी है। बैटर थोड़ा थिक हो गया था तो मैंने इसमें थोड़ा पानी डाल करके इस तरह से एडजस्ट कर लेना है। तो ये देखिए ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। कुछ इस तरीके की कंसिस्टेंसी आपको इसकी रखनी है। तो ये देखिए अब इसमें जाएगा इनो। तो यहाँ पर ये मैंने इनो का पैकेट लिया है। तो आधा किलो सूजी के लिए मैं यहाँ पर दो पैकेट इनो का इस्तेमाल कर रही हूँ। और इसके ऊपर हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे कि ये एक्टिवेट हो जाएगा और बस इसे फटाफट मिक्स कर देना है। तब तक मैंने स्टीमर तैयार करके रखा है, पानी गर्म होने के लिए रख दिया था कढ़ाई में। तो आप भी पहले ही कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दीजिएगा और बस इनो डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा फ्लफ़ी फ्लफ़ी सा दिखाई देने लगेगा और इसे बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना है और ज़्यादा देर भी नहीं करनी है। जितनी जल्दी जल्दी आप ये तैयार करेंगे उतनी ही बढ़िया आपकी इडली अच्छे से फूलेंगी। यहाँ पर मैंने इडली का मोल्ड लिया है, इसे थोड़ा सा तेल लगा कर के चिकना कर लिया था। तो इसमें हम ये जो सूजी का बैटर है वो फिल कर देंगे, लेकिन पूरा नहीं भरेंगे, थोड़ा सा खाली रखेंगे। तो ये देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा खाली रखेंगे क्योंकि ये सूजी की इडली है और बहुत ही अच्छे से फूलने वाली है, तो थोड़ा स्पेस इसके लिए चाहिए होता है। तो या तो आधा भरिए या आधा से थोड़ा ज़्यादा भर सकते हैं। तो ये देखिए हमने इसी तरह से फिल कर दिया है और सारे ही मोल्ड हम इसी तरीके से फिल कर लेंगे। कढ़ाई में पानी पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था और इस तरह से हम लिड लगा देंगे।
तो यहाँ पर मैंने दो प्लेटें ऐसे इसमें लगा दी थी। फ्लेम को तेज़ कर देंगे और हाई फ्लेम में हम इसे लगभग 10 से 12 मिनट तक पकाएंगे। 10 मिनट बाद ऐसे चेक कर लेंगे टूथपिक डाल के। अगर इस तरह से ये टूथपिक बिल्कुल क्लीन आती है, यानी कि हमारी जो इडली है वो अच्छे से स्टीम हो चुकी है, तो बस मैंने इसे हाई फ्लेम में लगभग 12 मिनट के लिए स्टीम किया है। इतनी देर में ये अच्छे से स्टीम हो गई हैं। अब हमने इन्हें निकाल लिया था और थोड़ा इन्हें ठंडा हो जाने दीजिएगा, जिससे कि ये आसानी से और अच्छे से निकल आएंगे। तो इस तरह से चाकू घुमा देनी है और आप देख सकते हैं जो हमारी इडली बनी है वो कितनी बढ़िया जालीदार बनी है। तो इतना ध्यान रखिएगा कि जब आप इसे डीमोल्ड करें तो पहले दो मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दें, इसके बाद ही निकालें, जिससे कि ये बहुत अच्छे से निकलेगी। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही मज़ेदार सॉफ्ट स्पंजी एकदम इडली बनके तैयार है। भाई मैंने इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है और इसे हमने सर्व किया है सांभर और मूंगफली की चटनी के साथ, और ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ कि हमारी जो इडली है वो कितनी सॉफ्ट और जालीदार बनी है। तो देखने से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि ये कितनी बढ़िया जालीदार है। तो रेसिपी कैसी लगी फीडबैक में ज़रूर बताइएगा।